Good morning student, class 9th maths. हम कर रहे हैं चैप्टर नंबर 6 circles. आज इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे 10.4 एक्सरसाइज का question number second. Question number second आपके पास गिवन है, if two equal chords of a circle, मतलब एक सर्कल है उसमें जो दो कॉर्ड्स है वो आपस में कैसे है, इक्वल है, intersect with in the circle, और वो दोनों कॉर्ड एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, इंटरसेक्ट। मतलब सपोज ये दो सर्कल है, इसमें ये कॉर्ड होते हैं, राइट, लेकिन ये दो कॉर्ड अभी पैरेलल दिखाई दे रहे, लेकिन उन्होंने हमें क्या बोल रहा है, दोनों कॉर्ड आपस में एक दूसरे को ऐसे इंटरसेक्ट कर रहे हैं, राइट, मतलब एक दूसरे को कहीं ना कहीं इंटरसेक्ट कर रहे हैं। अब इसके बाद उन्होंने बोला है prove that the segment of one chord are equal to corresponding segment of the other chord. हमें क्या प्रूफ करना है कि जो सेगमेंट है वन कॉर्ड का, सेगमेंट मतलब लाइन जॉइनिंग, वो इक्वल है करस्पॉन्डिंग दूसरे वाले कॉर्ड की, राइट। अब देखिए हम सॉल्यूशन करेंगे। Let A B and C D be equal chord, मतलब डेफिनेटली दो कॉर्ड है तो नाम देंगे, जैसे आपको डायग्राम में दिखाई दे रहा है सर्कल। सबसे पहले हमने क्या बनाया, सर्कल, ये ए बी एक कॉर्ड है, राइट, ये ए बी, दूसरा कॉर्ड ले लिया सी डी, और आपस में एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, इंटरसेक्ट। ये आपका सर्कल का सेंटर है। अब उन्होंने इस सेंटर से इस लाइन कॉर्ड पे एक परपेंडिकुलर डाला, उसका नाम दे दिया एम। फिर इस वाले कॉर्ड पे भी एक परपेंडिकुलर नाम डाला, परपेंडिकुलर डाला, उसका नाम दे दिया एन। और फिर इस सेंटर से इस इंटरसेक्ट पॉइंट को मिला दिया, उसका नाम दे दिया ई। क्लियर? तो ये आपका डायग्राम है। अब डायग्राम में क्लियर बोल रहे हैं कि वो दोनों कॉर्ड आपस में क्या इक्वल, तो दोनों कॉर्ड का नाम क्या है, A B equals to C D, right. तो यहाँ लिखा है let A B and C D be two equal chords, A B equals to C D. In the above question, question के अंदर गिवन है, it is given that A B and C D intersect at a point, मतलब ये डेफिनेटली एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, इंटरसेक्ट कर रहे हैं, जैसा कि क्वेश्चन में बोला तो डेफिनेटली इंटरसेक्ट कर रहे हैं तो उसको कुछ ना कुछ पॉइंट देना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पे हमने क्या नाम दिया इंटरसेक्ट वाले को, ई नाम दिया, राइट। तो यहाँ पे लिखा है A B and C D intersect at a point से ई, मतलब उस पॉइंट को हमने ई नाम दे दिया। Clear. It is now to be prove that, अब हमें क्या प्रूव करना है, the line segment A E equals to D E, मतलब A E equals to D. अगर ये पूरी लाइन आपस में इक्वल है तो यहाँ से यहाँ तक भी लाइन आपस में कैसी होगी, इक्वल। और साथ में C E equals to B E, मतलब यहाँ से यहाँ तक, मतलब ये लाइन इसके इक्वल है, ये लाइन इसके इक्वल है, राइट। हमें ये प्रूफ करना है, मतलब ये लाइन सेगमेंट आपस में कैसे इक्वल है। तो देखिए अब हमने यहाँ पे डायग्राम कैसे बनाया है, कैसे बनाया, construct steps from the centre of the circle draw perpendicular to A B, मतलब O M perpendicular A B, मतलब एक सर्कल बनाया किसी भी सेंटी, मतलब कोई सी भी रेडियस का, कितने भी सेंटीमीटर का, five four three as you wish, आप पे डिपेंड करता है। आपको एक सर्कल बनाना है जिसका सेंटर को आप सबसे पहले ओ नाम दे दोगे। एक कॉर्ड ले लोगे ए बी और सी डी आपके हिसाब से, उसका नाम ए दे दिया। यहाँ से एक परपेंडिकुलर डाला तो ये परपेंडिकुलर ओ एम किस पे जा रहा है, ए बी पे, और दूसरा परपेंडिकुलर ओ एन किस पे जा रहा है, सी डी पे, राइट। फिर ओ से ई को हमने क्या कर दिया, ज्वाइन कर दिया, और इस तरीके से आपका क्या बन गया, डायग्राम। अब हम देखेंगे सॉल्यूशन, राइट। अब हम सॉल्यूशन देखेंगे कैसे करेंगे। Now proof from the diagram it is seen that, from the diagram it is seen that O M bisect A B and O M perpendicular to A B. मतलब जो ओ एम है, जैसे ही हम परपेंडिकुलर करते हैं, डालते हैं, तो ए और बी के कितने इक्वल पार्ट्स हो जाते हैं, दो, ए से एम तक और एम से बी तक। इस पूरी लाइन के दो पार्ट हो गए, राइट। क्यों हो गए, क्योंकि O M is perpendicular to A B, right. जैसे ही परपेंडिकुलर करेंगे तो दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाएंगे। वैसे ही एन के लिए भी एज इट इज़ है। Similarly O N bisect C D, जैसे ही ओ एन के सी डी पे बाइसेक्ट करा, मतलब कब हुआ ये bisect, O N is perpendicular to C D. लेकिन आपस में हम जानते हैं, we know that it is know that A B equals to C D, question में गिवन है। So A M equals to N D, इससे क्या होता है, A M equals to N D, साथ में M B equals to C N, M B equals to C N, right. ये क्लियर हो गया। जैसे ये लाइन इसके बराबर है, क्लियर, क्वेश्चन में गिवन है, ये लाइन इसके बराबर है, तो यहाँ से यहाँ तक का पहला वाला पार्ट ये भी इक्वल होगा, साथ में ये जो दूसरे वाला पार्ट है यहाँ से यहाँ तक का ये भी आपस में क्या होगा, इक्वल होगा। वही बोल रहे A M equals to N D, M B equals to C N, equation number first, equation number second. Now triangle O M E O N E, कौन सा ट्रायंगल ले लिया, ओ एम ई, ये ट्रेंगल और साथ में ये, इन दोनों ट्रेंगल में अब हम देखते हैं क्या क्या चीज़ें आपस में आपकी इक्वल है, राइट। इन दोनों ट्रेंगल में सबसे पहले दे आर परपेंडिकुलर, मतलब ये जो एंगल एम है ये कितने का दिख रहा है, 90 का, ये भी, तो O M E O N E आपस में कैसे हो गए इक्वल, क्यों? क्योंकि 90 का है। तो यहाँ पे आप एंगल लगा लेना जो कि लगाया हुआ नहीं है, angle O M E equals to angle O N E, they are perpendicular, या आप यहाँ पे लिख सकते हो 90, राइट। अब दोनों ट्रेंगल में ये वाली साइड, दोनों ट्रेंगल में ये वाली साइड क्या है, कॉमन है, ये वाली साइड ओ ई इस वाले ट्रेंगल में भी आती है, ओ ई इस वाले ट्रेंगल में भी आती है, तो O E equals to O E, क्यों? क्योंकि कॉमन साइड है, right. O M equals to O N, क्यों? ओ एम बराबर है ओ एन के, क्यों? परपेंडिकुलर है और सेंटर से डल रहा है। A B and C D are equal and so they are equidistance from the centre, मतलब सेंटर से डेफिनेटली इक्वी डिस्टेंस है, राइट। इसलिए क्या है कि ये भी आपस में बराबर होंगे। अब इन दोनों ट्रेंगल में हमारे पास कितनी चीज़ें इक्वल आ गई, तीन, एंगल साइड। अब जिस भी दो ट्रेंगल की आपस में मिनिमम थ्री कंडीशंस इक्वल हो जाती, मतलब उस ट्रेंगल की हर एक साइड और हर एक एंगल आपस में कैसे हो गए, इक्वल, मतलब दोनों ट्रेंगल कैसे हो गए, कॉन्ग्रुएंट। यहाँ पे कॉन्ग्रुएंट का साइन छूट गया है, आप प्रॉपर लिखना triangle O M E is congruent triangle O N E, ये इसी लाइन में यहाँ पे लिख लेना, इसको मैंने कट कर दिया, उसकी प्लेस पे लिखना triangle O M E congruent triangle O N E. कहाँ से आया ये आपके पास, एंगल साइड साइड से, राइट। ये तीन कंडीशन हमने प्रूव करी। अगर ये ट्रेंगल, दोनों ट्रेंगल आपस में कॉन्ग्रुएंट हो गए, मतलब इनकी हर एक साइड हर एक एंगल आपस में इक्वल हो गए, इससे क्या हो गया, एम ई इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, ई एन भी आपस में क्या हो जाएगा, equal by C P C D. ये इक्वेशन नंबर थर्ड हो गई। Now from equation number first and second, दोनों को हम क्या कर देंगे, प्लस कर देंगे। तो देखो इधर इधर का प्लस करा, A M plus M B, M plus A M plus M E, A M plus M E, N D plus E N. यहाँ पे सेकेंड लिखा है, इसको थर्ड कर लेना, correction. First and second, first और थर्ड को हम क्या कर देंगे, प्लस करने पर, राइट। तो फर्स्ट और सेकेंड देखो, A M plus M E, इन दोनों को प्लस करा, A M plus M E साथ में N D plus E N, N D plus E N, तो टोटल क्या हो गया, A E equals to E D. Now from equation number second and third, second और थर्ड को हम क्या करेंगे, minus M B minus M E, M B minus M E is equal to C N minus E N, C N minus E N कितना हो जाएगा, बचेगा E B equals to C E. जब आप डायग्राम में देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। ए देखो, सबसे पहले मैं ये बता देती हूँ, A M plus M E, A M plus M E, तो ये टोटल यहाँ से यहाँ तक हो गया, इसको क्या लिखा, ए ई, राइट, ए ई दिख रहा है, इसी तरह से यहाँ पे भी लिखा है। दूसरा है एम बी में से टोटल में से इतना पार्ट आप माइनस कर दोगे तो इतना बचेगा, तो हम देख लेते M B minus M E, M B कितना है, ये है, इसमें से एम ई माइनस कर दिया, ये पार्ट हटा दिया, तो कितना बच रहा है, ई बी, दिख रहा है ई बी। इसी तरीके से इसको भी कैलकुलेट करा तो आपस में ये दोनों क्या हो गए, इक्वल, यहाँ से ये इक्वल आ गए, यहाँ से ये, और हमें क्या करना था, यही प्रूफ करना था, hence proof, right. Thank you.